हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार आप सभी लोगों का Crime Ki Kahaniyan में हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह की कहानियां सुनने के लिए प्लीज हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबाना न भूले। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। बीते कुछ माह में लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाली प्रेम कहानियों का जैसे दर्दनाक तरीके से अंत और भरोसे की हत्या हुई, उसने लिव इन रिलेशनशिप पर सवालिया निशान लगा दिए हैं। इन संबंधों में बर्बरता, वहशीपन और इंसानियत को शर्मसार कर देने की सारी मर्यादाएं टूट गई हैं। नृशंस तरह से हत्या के ऐसे मामले यह सोचने को मजबूर कर देते हैं कि कोई इंसान अपनी ही प्रेमिका के साथ ऐसी दरिंदगी कर सकता है। बीते साल दिल्ली के श्रद्धा हत्याकांड ने शुरू हुआ सिलसिला अब भले ही मुंबई की सरस्वती तक पहुंच गया हो, लेकिन बीच में कई ऐसी युवतियां हैं जो लिव इन रिलेशन के नाम पर भेंट चढ़ गई। मंगलवार को मुंबई में सामने आए सरस्वती हत्याकांड ने पूरे देश को झकझोर दिया। बात मुंबई की है, मुंबई के मीरा रोड की है। थाने में मीरा रोड पर एक सोसाइटी है, गीता आकाशदीप अपार्टमेंट। यहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं। अपार्टमेंट के सातवीं मंजिल पर चार फ्लैट थे, 701, 702, 703, 704। इसमें तीन फ्लैट में लोग रहते थे। वे आपस में सब घुले मिले थे, अक्सर मिलते रहते हैं किसी फंक्शन, किसी त्योहार में। लेकिन एक फ्लैट में दो लोग रहते हैं और वो बाकी सबसे अलग रहते थे। 704 फ्लैट नंबर 704 यह किराए पर लिया गया था, दस हजार रुपये महीने। और इस फ्लैट को जिसने किराए पर लिया था उसका नाम था मनोज साने। मनोज साने जो कि इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी से डिग्री लिया हुआ, जिसकी उम्र छप्पन साल है। वह यहाँ एक महिला के साथ रहा करता था। पूरे अपार्टमेंट में हर किसी को यही लगता था कि यह दोनों पति पत्नी है। ज्यादा जानकारी थी नहीं क्योंकि दोनों कभी एक साथ बाहर नहीं निकलते, किसी फंक्शन में, किसी सोसाइटी के फंक्शन में शामिल नहीं होते, लोगों से बात नहीं करते। किसी ने हेलो हाय कर दिया, नमस्ते कर दिया तो उसका जवाब दे दिया, इसके बाद कोई बातचीत नहीं है।
मनोज साने ने अपनी लिव इन पार्टनर सरस्वती के शव के कई टुकड़े कर उसे कुकर में उबाला। इसके बाद उसे मिक्सर में पीसकर कुत्तों के आगे परोस दिया। यह सब कुछ वो पिछले एक सप्ताह से कर रहा था, लेकिन हैरत है कि किसी को भी उसकी इन करतूतों के बारे में खबर नहीं थी। लेकिन वो ज्यादा दिनों तक अपनी इस क्रूरता को छुपा ना पाया। उसके घर से चूहे के मरने जैसी दुर्गंध आने लगी, जिसकी सूचना पड़ोसियों ने पुलिस को दी। मौके पर पुलिस पहुंची तो हालिया मंजर देख दिल दहला गया। पहली नजर उस बाल्टी पर गई जिसमें लाश के टुकड़ों का अंबार था। इसके बाद कई जगह पुलिस को लाश के टुकड़े दिखे, जिसे देखकर पुलिस के साथ मौके पर मौजूद हर किसी के होश फाख्ता हो गए। इसके बाद पुलिस ने आरोपी मनोज साने को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस हिरासत में आरोपी ने कई बड़े खुलासे किए। पहला खुलासा तो यह किया कि उसने अपनी लिव इन पार्टनर सरस्वती को नहीं मारा, बल्कि उसने खुदकुशी की, लेकिन पुलिस को उसके इस खुलासे पर विश्वास नहीं हो रहा है। अब पुलिस यह पता लगाने की कोशिश कर रही है कि उसके इस खुलासे में कितनी सच्चाई है। इसके बाद उसने दूसरा खुलासा किया कि उसे एचआईवी एड्स था, लेकिन उसने कभी सरस्वती के साथ शारीरिक संबंध नहीं बनाया था। अब पुलिस यह पता लगाने की कोशिश कर रही है कि क्या पीड़िता भी तो कहीं एचआईवी एड्स से पीड़ित नहीं थी। अब उसके शव के टुकड़ों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा चुका है। अब रिपोर्ट सामने आने के बाद ही साफ हो पाएगा कि वो एचआईवी से पीड़ित थी कि नहीं। उधर पुलिस हिरासत में आरोपी से पूछताछ का सिलसिला जारी है। अब आगामी दिनों में वो मामले को लेकर क्या कुछ खुलासे करता है, इस पर सभी की निगाहें टिकी रहेंगी। लेकिन उससे पहले इस रिपोर्ट में यह जान लेते हैं कि आखिर मनोज साने की जिंदगी में सरस्वती की एंट्री कैसे हुई। पुलिस पूछताछ में आरोपी ने खुलासा किया है कि साल 2014 में उसकी सरस्वती से मुलाकात एक राशन की दुकान में हुई थी। हालांकि शुरुआत में यह मुलाकात सामान्य थी, लेकिन इसके बाद दोनों के बीच रोज मिलना जुलना शुरू हो गया। इसके बाद यह मुलाकात मोहब्बत में तब्दील हो गई। दोनों के बीच प्यार बढ़ने लगा। इसके बाद दोनों ने साथ रहने का फैसला कर लिया। जहां एक तरफ सरस्वती अनाथ थी तो मनोज का भी कोई अपना नहीं था। ऐसे में दोनों को एक दूसरे की जरूरत थी। हालांकि दोनों के बीच उम्र का लंबा फासला था। जहां सरस्वती महज तैंतीस साल की थी तो वहीं मनोज तिरपन साल का था। लेकिन दोनों उम्र की फासलों की परवाह किए बगैर एक छत के तले रहने लगे। लेकिन इसके बाद ऐसे दोनों के बीच क्या हुआ कि बात लाश के टुकड़े करने तक पहुंच गई, यह तफ्तीश का मसला है। फिलहाल पुलिस भी जांच कर रही है।
वहीं स्थानीय लोगों ने पुलिस को बताया कि दोनों के बीच झगड़ा होता था। दरअसल मनोज सरस्वती पर शक करता था, जिसे लेकर दोनों के बीच अक्सर झगड़ा होता था। दोनों पड़ोसियों से किसी भी प्रकार का मतलब नहीं रखते थे, किसी से बात कोई बातचीत नहीं होती थी। यहाँ तक त्योहार के दिनों भी दोनों किसी से बात नहीं करता था। रवैया दोनों का काफी विचित्र था। इस विचित्रता का अंदाजा आप महज इसी से लगा सकते हैं कि पड़ोसियों को दोनों में से किसी का नाम तक नहीं पता था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। अब आगामी दिनों में इस पूरे मामले में क्या कुछ सच्चाई निकलकर सामने आती है, इस पर सभी की निगाहें टिकी रहेंगी। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल crime की कहानियां को Subscribe कर लीजिए और हमारे Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।